तो के टो के तो आज हम बात करेंगे के पारे में जिन इब ऑत स़ारे लोगों को डाइव अलग अलग रहेंगी तो कोट अपने मान लोग कि मैंने अब बहुत सारी को सब्सक्राइब सब्सक्राइब इसको निए ना बात चीट ना कुछ तब जाके जो पार्टन ने छोड़ के गया या फिर जिसको भी वालिंटरी चाहिए वह कोट जाता है कि जब सब इस ग्राउंड पर हम डाइवर्स लेना चाहते हैं क्योंकि दो साल हो गए हमारे कोई इलेशन नहीं बनेया और हमें डाइवर्स दिया जाए ठीक है तो कंसेप्ट यह है वह एपलाई करना पड़ता है वह बनाते ना यूटूब पर बताते हैं कि यार पता नहीं क् ग्राउंड कि भी तुम तुमारे पास ग्राउंड बने गया अब तुम कोड़ जाओ डिकरिलो और दुसी शादी करो अपने आप नहीं होता है कि डायवर्स हो गया यह हो गया अब अपने आप कैसे होता है मैं पने आपके लिए चाहिए शाथ साल का प्रेड अब वो कैसे कि उसकी condition है, मन के जोकी किसी का husband उसको चोड़के चला गया, किसी भार country में है, कहीं वही, फलाना डेखा나 कहीं भी चला गया, तो अगर 7 साल तक, ना तो वो आता है, यानि कि ना तो, ना ही उसके बारे में, किसी ने सुण ना उन्हाँ जाएं, उसके लिए condition है, condition है कि उसके बारे में ना तो किसी ने सुनना चाहिए, कि जैसे 7 साल हो गए उसका पता ही नहीं है कहा है, नहीं किसी के थुरू पता चलना चाहिए, जैसे नहीं कोई उसकी बात करें, मतलब ऐसा होना चाहिए कि मर गया, और court भी उसको dad consider कर लेती है, लेकिन उसका जो time period है वो 7 साल है, Indian Evidence Act के 108 में provision दिया हुआ है, उसमें वो ये बोलता है कि अगर कोई परसंद 7 साल तक उसके बारे में ना सुना गया है, नहीं उसके बारे में कोई चड़ चाहिए, कुछ भी नहीं है, तो court उसको consider कर लेगा कि death है, कि वो dad हो गया है, अगर मानलो आपका पती है, जो husband है या wife है, 7 साल तक बिल्कुल का है, नहीं उसके बारे में कोई अता लग रहा, ना पता लग रहा, कुछ भी नहीं लग रहा, 7 साल हो गया, तो वो अपने आप drivers हो गया, अब अपने आप कैसे हो जाता है, मानलो 7 साल हो गया, हाला कि यह long time का period है, 7 साल हो गया, तो अगली party, खुद शादी कर सकते हैं, दूसरी शादी, यानि कि कुछ दूसरी शादी, मन में कुशन आ रहा होगा, कि अगर मानलो 7 साल के बाद, वो person आ जाता है वापिस, तो क्या होगा, तो देखो जिसने अगर शादी करी है, यानि कि वो उसको छोड़ के चला गया था, 7 साल होगे, अब एक पार्टी ने शादी कर ली, तो उसको तो कुछ होगा नहीं, क्योंकि उसने दूसरी शादी कर ली है, और उसकी जो दूसरी शादी है, वो वैलिड मानी जाएगी, बिल्कुल मानी जाएगी, क्योंकि कोट कंसिडर करता है, कि भई, तुम 7 साल तक अगर गायव हो, तुम्हारे बारे में कुछ नहीं सुनाए, तो तुम डैड मान लिए जाओगे, अब इसमें गलती कि इसके जो परसन आया है, अरे 7 साल होगे, भई, तुझे तो देखना चाहिए था ना, तो जिसने शादी कर ये, तो वो साधी जो पहले वाली की है, वो इन्वैलोड होगे, हला कि ऐसा होता नहीं है, मैं आपको जंदल लूल बता रहूं बस, तो डरने की जूरतनी है, कि अपने आप हो जाता है, तो कोई ऐसा अपने आपने नहीं होता भाई, करना पड़ता है, कोट जाना पड़ता है, धक्के घाने पड़ते का चेरी बचेरी का, ठीक है, ओके, सो, आई ओप, किलियर,